मैं हूँ आपके समने गोरो मिखलानी, आपके इस चैनल का ये वीडियो नंबर 1171 है, हम टोपिक जो डिसकस करने जा रहे हैं वो है डिफरेंस का, डिफरेंस बिट्विन इंकम एन एक्सपेनिचर अकाउंट एंड प्रोफिट एन लोस अकाउंट, इन दोनों टोपिक में क्या डिफरेंस है, पॉइνट नंबर 1, objective को लेकर, income and expenditure अकाउंट का जब टार्गेट क्या होता है, objective क्या होता है, हमें ये पता चल जाता है कि Access of income, our expenditure, या, Nick access of expenditure, our income, यह हमारा यहांट पर target होता है, जबकि Profit and Loss अकाउंट का जो target होता है, वो net profit ये net loss identify करना होता है ये business concerns होती है इनका target सिरफ profit कमाना होता है तो ये बस यही जानना चाहती है कि हमारे business में net profit हुआ है या net loss हुआ है Point number two ये है हमारा prepared by ये ready कौन करता है income and expenditure count ये ready करती है NPO's बोले तो not for profit organizations ऐसी organizations जिनका target profit कमाना नहीं होता organizations ये ready करती है क्या income and expenditure account क्योंकि इनका target होता service देना लोगों के benefit के लिए काम करना charitable trust चलाना charitable hospital चलाना कुछ dispensaries खोलना जहां पर लोगों को free service ही दी जाती है या बहुत ही कम cost के उपर जबकि profit and loss account कौन ready करता है trading companies ऐसी companies जिनका target profit कमाना होता है आपने देखा होगा business organizations चाए वो sole trader है चाए वो partnership है चाए companies है इनका target होता है profit कमाना तो definitely ये लोग क्या करते हैं profit and loss account ready करते ही है क्योंकि इनका target प्रोफिट प्रोफिट और प्रोफिट होता है income and expenditure account किसके base पर prepare किया जाता है इसको बनाने के लिए इसको ready करने के लिए हमें receipt and payment account की help लेनी होती है पलस कुछ और information भी हमको मिल जाती है इस information के base पर हमें ये ready कर लेते है जबकि profit and loss account हमने देखा है या तो ये trading account के बाद बनता है या आप ये भी कह सकते हो कि हम trial balance की help लेते हैं या कुछ और information होती है उन सारी information के base पर हम profit and loss account असानी से बना सकते है point number 4 balance income and expenditure account को बनाने के बाद हमें क्या पता चलता है या तो surplus या deficit हम इसको हिंदी में आधिक्य या कमी भी कह सकते हैं अगर मैं profit and loss account की language में बोलू तो आप इसको यहाँ पर क्या बोलते हो net profit या net loss पर NPO's के अंदर जो organizations जिनका target profit कमाना नहीं होता अगर वो company ये बनाती है तो उनको जो net profit या net loss find out करना होता है वो उस net profit को तो क्या बोलती है surplus, net loss को वो लोग क्या बोलते है deficit बोलते है अधिक्य या कमी तो ये था हमारा simple सा video, simple सा topic तो मैंने आपको इसी video की description box में कुछ और important links भी दिये हुए है आप चाहें तो वो भी देख सकते हैं झाहें